हेलो फ्रेंड्स, आपको इस तरीके का क्वेश्चन हर एग्जाम में देखने को मिलेगा, जहां पर आपको x की एक वैल्यू रूट के फॉर्म में दी हुई होगी और आपसे x plus one upon x या x minus one upon x की वैल्यू पूछा जाएगा। यदि मुझे x की वैल्यू दी हुई है तो वन अपॉन एक्स की वैल्यू निकालने के लिए मुझे one upon eight plus three root seven लिखना पड़ेगा। और जब मैं इसका परिमेयकरण करूंगा, परिमेयकरण करूंगा है ना, तो परिमेयकरण करने के लिए मैं यहाँ पे one eight plus three root seven into eight minus three root seven upon में eight minus three root seven करूँगा, ठीक है। तो जब यहाँ पे देखिए वन का इसमें मल्टीप्लाई होगा तो eight minus three root seven आएगा और यहाँ पे ये होगा a plus b into a minus b, मतलब a square minus b square. तो a square minus b square, a का स्क्वायर कितना हो जाएगा चौंसठ और थ्री रूट सेवन का स्क्वायर कितना हो जाएगा तीन त्रिका नौ सात तिरसठ, है ना। तो यहाँ पे कितना बचने वाला है वन, तो इसके नीचे अपॉन में वैल्यू कितनी आएगी वन। इसका मतलब यह है कि जब भी इस तरीके से वैल्यू दी हुई हो कि इसका स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर बराबर एक हो, तो हम x बराबर यदि eight plus three root seven हो तो वन अपॉन एक्स बराबर eight minus three root seven directly हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो बस अब हमें करना क्या है, दोनों को ऐड कर देना है। तो दोनों को ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे, x की वैल्यू कितनी थी eight plus three root seven और वन अपॉन एक्स की वैल्यू कितनी आ गई eight minus three root seven, दोनों को ऐड कर देंगे तो और आठ और आठ कितना हो जाएगा सोलह। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे कितना हो जाएगा सोलह। यदि हमें इसी तरीके से इसी में x minus one upon x की वैल्यू पूछा होता, x की वैल्यू हमें eight plus three root seven दी हुई है, हमें पता है कि आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर और इसका स्क्वायर थ्री रूट सेवन का स्क्वायर कितना था सिक्सटी थ्री, हमने देखा कि डिफरेंस है वन। तो अब क्या करेंगे हम इन दोनों को घटा देंगे तो ए, एक्स की वैल्यू कितनी है eight plus three root seven और वन अपॉन एक्स की वैल्यू कितनी है minus eight plus minus three root seven, ठीक है, eight minus three root seven. तो जब इसको माइनस करेंगे तो ये एट माइनस का हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा प्लस का हो जाएगा, तो ये दोनों कट जाएंगे। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा three root seven three root seven मिलके सिक्स रूट सेवन। तो करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा सिक्स रूट सेवन।